गट्टू के निव स्पोर्ट शूज मम्मी और चिंकी साथ मैं बैठ कर टीवी देख रहे थे गट्टू पापा के साथ अपने नए स्पोर्ट शूज लेने गया था किकनी देर हो गया ना मम्मी गट्टू कब आएगा? मुझे उसके नए शूज चल्दी से देखने है बस आता ही होगा चिंकी थोड़ी देर और इंतिजार करो तब गट्टू और पापा घर आ जाते है आ गट्टू तूम तुम्हें पता है कबसे इंतिजार कर रही थी मैं तुम्हारा देखो देखो चिंकी मम्मी सब लोग नए स्पोर्स शूज देखो पताया चिंकी ये बहुत स्पेशल है क्योंकि ये सनलाइट में कलर भी चेंज करते है वाँ गट्टू ये तो बहुत ही अलग है आज तो गट्टू ने पूरे मार्केट में दो घंटे गुमने के बाद अपने पसंद के शूज लिये हैं तभी तो इतने अच्छे और स्पेशल शूज मिले हैं चलो गट्टू इन्हें अब सम्हाल के रखतो वर्ना गंदे हो जाएंगे नहीं ममी मैं इन्हें बिल्कुल भी गंदा नहीं होना दूँगा इन्हें खुब सम्हाल के रखूँगा मैं और रोज साफ करूँगा फिर गट्टू अपने शूज को शूरेक में सबसे उपर रख देता है और उसे एक पेपर से कवव भी कर देता है देखा ममी अब मेरे शूज बिल्कुल भी गंदे नहीं होंगे सब लोग गट्टू को देख कर हसने लगते हैं इसके बाद गट्टू सोने चला जाता है और चिंकी को खेलने जाना था ममी मेरे शूज कहा है? मुझे खेलने जाना है अरे चिंकी तुम्हारे शूज तो मैंने आज ही वाश कर दिये एक काम करो तुम गट्टू के शूज पहन के चली जाओ अरे ममी लेकिन गट्टू कुछ कहे रहा तो नहीं न अरे नहीं चिंकी तुम दोनों भाई बहन हो तुम्हें आपस में अपनी चीज़े शेयर करनी चाहिए जाओ तुम फिर चिंकी खिलने चली जाती है और थोड़ी देर में गट्टू सोकर उठ जाता है वो उठते ही अपने शूज दोलने लगता है ममी ममी अब मेरे शूज कहां गए मुझे अपने सभी फ्रेंड्स को दिखाने है ओ, वो तो चिंकी बहन के चली गई है बस अभी आती ही होगी गट्टू लेकिन क्यों ममी ऐसे नहीं कहते गट्टू तुम्हें अपने बहन के साथ चीज़े शेयर करनी चाहिए न तब चिंकी वापस आ जाती है लाओ चिंकी, मेरे शूज दो मुझे जाके अपने फ्रेंड्स को दिखाने है हाँ, यह लो गट्टू अरे नहीं, यह क्या क्या हुआ गट्टू, शूज गंदे हो गए हैं क्या गंदे नहीं ममी, फट गए है देखिए चिंकी ने मेरे शूज खराब कर दिये इसमें तो एक होल हो गया है अरे नहीं, यह कैसे हुआ चिंकी? आ, मम्मी, शायद खेलते वक्त गट्टी से लग्या होगा सारी गट्टू, सारी मम्मी चिंकी गट्टू से सारी बोलती है लेकिन उसे बहुत गुसा आता है और वो रोते हुए अपने कमरे में चला जाता है अरे गट्टू रुको तो, कहां जा रहे हो ऐसे नहीं करते बेटा मम्मी, गट्टू मुझसे बहुत नराज होगी है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है यह परशान मत हो चिंकी यह तो ठीक हो जाएंगे मैं गट्टू को समझा दूँगी तुम जाओ, जाके अपना होमबग कर लो अब चिंकी उदास होके चली जाती है और अपना होमबग करने लगती है थोड़ी देर में पापा घर आते है और चिंकी उन्हें सब बताती है पापा, मुझे बहुत खराब लग रहा है गट्टू के शूज अब नहीं सही हो पाएंगे क्या क्या वो पूरी तरह से खराब हो गए है अरे नहीं नहीं चिंकी बेटा ऐसा नहीं है चलो, अभी चलकर हम उसके शूज ठीक करा लाते है ये सुनकर चिंकी खुश हो जाती है और वो जल्दी से पापा के साथ जाने के लिए रेडी हो जाती है हाँ पापा चलिए गट्टू कब से नराज है मैं चाती हूँ कि वो जल्दी से फिर से खुश हो जाए और मुझसे बात करने लगे वो ऐसे चुपचुपच्चा नहीं लग रहा है फिर चिंकी और पापा गट्टू के शूज लेकर कॉबलर के पास जाते है दूसरी तरफ मम्मी गट्टू के रूम में जाती है और उसे मनाने की कोशिस करती है अरे गट्टू अब कितनी देर और तुम ऐसे नराज रहोगे चलो उठो चल कर कुछ खालो मैंने सैंड़िचिस बनाए है आजाओ नहीं मम्मी मुझे कुछ नहीं खाना है चिंकी नहीं सब क्यों किया मैंने एक बार भी नहीं पेने के अपने वो शूस और उसने उसे खराब भी कर दिया इतना कहिकर गट्टू रोने लग जाता है और मम्मी उसे समझाने लगती है ऐसे रो नहीं गट्टू पापा और चिंकी गए है ना तुम्हारे शूस ठीक करने नहीं मम्मी शूस पहले जैसे नहीं हो पाएंगे मैं जानता हूँ मम्मी गट्टू को समझाई रही थी कि तभी पापा और चिंकी भी रोम में आ जाते हैं अब रोना बन कर दो गट्टू गट्टू देखो तुम्हारे शूस बिल्कुल ठीक हो गए है क्या सच में हाँ आओ ये देखो गट्टू अपने शूस देखता है और वो बहुत खुश हो जाता है वाँ ये तो पहले से भी अच्छी हो गए पापा हाँ गट्टू हमने कॉबला से कहके जहाँ पे होल था वह है एक जी के एमरावडरी करवा दी अब तुम्हारे शूस पे तुम्हारे नाम का पहला लेटा भी है अरे वाँ ये तो सच में पहले से भी अच्छी हो गए है अब तो तुम होश होना गट्टू हाँ ममी अब मैं बिल्कुल भी दुखी नहीं हूँ तो गट्टू तुमने मुझे माफ कर दिया ना हाँ चिंकी कर दिया फिर गट्टू अपने नए शूस पहल लेता है ममी मैं जाऊं अपने फ्रेंड्स को ये शूस दिखाने हाँ गट्टू बिल्कुल लेकिन पहले कुछ खा तो लो नहीं ममी मैं अब दिखा के आता हूँ फिर खाऊंगा मुझे तो इंतजार ही नहीं हो रहा है ये जी कितना अच्छा लग रहा है मेरे शूस पे अच्छा अच्छा ठीक है गट्टू जल्दी आना मैं भी तुमारे साथ चलती हूँ गट्टू तो इसी तरह गट्टू अपने नहे स्पोर्ट शूस को अपने सभी दोस्तों को दिखाता है और सबको गट्टू के शूस बहुत पसंदाते हैं और खासकर उसके शूस पे बना हुआ जी